नमस्कार किसान भाइयों, आज 17 जनवरी सन 2020 है और आज हम यहाँ बदायूं में आए हुए हैं और कुछ प्रगतिशील कृषक भी हमारे साथ में हैं। जिन सज्जन ने बाग लगवाया है वो भी हमारे साथ में हैं, तो उनसे भी हम आपका परिचय कराएँगे। जो पौधा है अभी वर्तमान में, ये पौधा यहाँ रखी हुई है हमारी, ये लगभग पाँच से छः फुट के पौधे हैं जो इनके यहाँ पे लगे हैं और कुछ छोटे पौधे भी हैं जो सामने रखे हुए हैं। इनकी हाइट भी तीन फीट से चार फीट तक है। अभी जो पौधा हम दिखा रहे हैं आपको मित्रों, ये देखिए आप पौधा, इस पौधे पे आप देख सकते हैं लगभग एक हज़ार फूल है, नींबू भी लगा हुआ है, ये देखिए। और आप ये फूल देख सकते हैं, फूल की मात्रा, क्योंकि ये कमर्शियल वैरायटी है, बारह महीने इस पे फूल और फल आता है। ये नींबू देखिए, ये वही नींबू है जो बाजार में सबसे महंगे दाम पे बिकता है। गोल तीस से चालीस ग्राम का कागजी बारहमासी पीले रंग का नींबू। तो आप ये देख सकते हैं इस पे फूल कितना है। बहुत ज़्यादा मैं इसमें टाइम नहीं लगाऊंगा दिखाने में क्योंकि वीडियो की अवधि लंबी हो जाएगी, लेकिन आप समझ ही गए होंगे कि ये क्या चीज़ है जो हम यहाँ लगा रहे हैं, क्या वैरायटी है। ये दूसरा पौधा है। आ, नमस्कार जी, आ, आप अपना पूरा परिचय दीजिए।
नमस्ते। हम खेड़ा शहजाद नगर निवासी हैं, तहसील बिलसी है, जिला बदायूँ है। और जो आप लगा रहे हैं इसमें, ऐसी बहुत बढ़िया चीज़ है इस नींबू की, और इस नींबू से ज़्यादा पैदावार मिलेगी और किसान की ज़्यादा बढ़िया बढ़ेगी और विकास होगा इससे।
इस एरिया का पूरा विकास होगा।
हाँ हाँ होगा और इसमें और हम भी इसमें लगवाएँगे अपने यहाँ आपके उसमें।
ठीक है। अभी आप कितने एकड़ में लगवाना चाह रहे हैं शुरुआत में?
वो हमें दस एकड़ दो एकड़ में लगवाना चाह रहे हैं इसमें।
दो एकड़ से आप शुरुआत करेंगे, बहुत ही अच्छा।
खेत खाली है।
अभी जो आपने पौधे को देखा उसमें क्या आपको नजर आया?
उसमें सबसे ज़्यादा इसमें फूल ज़्यादा है, फूल ज़्यादा होंगे तो फल भी ज़्यादा आएँगे और फल ज़्यादा आएँगे तो ये इनकम भी ज़्यादा होगी।
जी जी। अभी जैसे जनवरी महीना है, जनवरी में जो फूल आ रहा है ये लगभग तीन से चार महीने लेगा फल बनने में। भीषण गर्मियों में इसका फल आएगा, सबसे बड़ी बात है। उस समय किसान को बहुत ही अच्छा भाव इसे मंडी में बेच के मिलेगा।
हाँ।
तो ये एक बहुत ही शानदार वैरायटी है। आपके साथ भी जो पौधा रखा हुआ है किसान भाइयों, इसे आप देख सकते हैं, इस पौधे पे भी काफ़ी फूल और फल है।
काफ़ी।
हालांकि हम अभी यही कहेंगे कि अगले एक साल तक आप इस पौधे पे जो भी फूल और फल हो उसे तोड़ दें और अभी पौधे की ग्रोथ के ऊपर आप ध्यान दें। तो मैं आपका धन्यवाद करता हूं, आप यहां विजिटिंग पे आए और आपने किसानों को संदेश दिया। मैं अभी और प्रगतिशील कृषक हैं जो यहाँ मुजफ्फरनगर से आए हुए हैं, मैं उनसे भी आपका परिचय कराता हूँ।
आप इनके पास भी पौधा है, देखिए, ये देख सकते हैं। काफ़ी पौधों पे फूल और फल हैं और बारिश होने की वजह से फूल और फल झड़ भी चुके हैं, ये देख सकते हैं आप। लगभग पचास साठ नींबू इस पौधे पे बन चुके हैं। नमस्कार, क्या नाम है आप बतलाइए?
नमस्कार सर। फूल मियाँ गाँव जौली है ज़िला मुजफ्फरनगर है तहसील जानसठ है और मैं यहाँ पे गुड़ का व्यापार करता हूँ।
जी, ये कोल्लू है इनका, यहाँ पे पास में ही।
हाँ? गुड़ का व्यापार है मेरा और भी जगह से गुड़ उठाते हैं।
जी।
जी। तो आपकी बागवानी देख के बहुत खुशी हुई हमको कि आपने किसानों की इतनी आय के लिए आप काम कर रहे हैं कि किसानों की आय दुगनी हो जाए, किसानों को आमदनी हो, ये बहुत अच्छा काम आप कर रहे हैं।
जी,
और हम भी अपनी तरफ सबको यही वो देंगे सलाह कि आप बाग लगवाएँ, बागवानी कराएँ, नींबू लगवाएँ, मौसमी लगवाएँ तो इससे लोगों की आय दुगनी हो जाएगी।
बहुत ही बढ़िया, आपका शुक्रिया।
बहुत जी, हम तो पक्ष में है इसके कि लोगों की आय बढ़े, आमदनी हो, हमारा देश खुशहाल हो।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, बहुत ही ज़हीन।
जी, यही चाहते हैं।
तो आप भी अपने गाँव में किसानों को
जी, अपने गाँव में, अपने गाँव में किसानों को प्रेरित करेंगे इस काम के लिए कि आप इस काम को करें और बीच में जो जगह रहती है इसमें आप खेती करें, कुछ भी करें आप।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। किसान भाइयों मैं दिखाना चाहूँगा, अभी जो हम बाग लगवा रहे हैं ये छः बाई बारह पे है, पौधे से पौधा छः फुट और लाइन से लाइन बारह फुट। और ये पौधा देख सकते हैं आप, अब पौधा पे फल की मात्रा आपको दिखाना चाह रहा हूँ, मात्र जो कमर्शियल वैरायटी है। देखिए नींबू का पौधा बहुत लोग बेचते हैं, बीस रुपए का पौधा भी बेच रहे हैं, दस रुपए का पौधा भी बेच रहे हैं, पचास रुपए का भी बेच रहे हैं, लेकिन जो वैरायटी हमारे पास है वो किसी भी नर्सरी वाले के पास नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ और सिर्फ कमर्शियल वैरायटी के ऊपर काम करते हैं। आप ये देख सकते हैं सारे पौधे फूल और फल से किस तरह से भरे हुए हैं। तो ये डिस्टेंस है छः बाई बारह का। इसमें जो हमारी प्लानिंग है, हम इसमें डबल लेयर फार्मिंग कर रहे हैं अभी बाग के अंदर ही। आप देख सकते हैं मित्रों, ये एक पौधा बड़ा है, ये एक पौधा छोटा है और फिर ये पौधा छोटा हो गया। तो इस तरीके से हम एक बड़ा एक छोटा, एक पौधा हमारा चार से पाँच फीट का है और दूसरा पौधा हमारा लगभग तीन फुट का है। तो क्या होगा, बड़े पौधे को हम ऊपर लेके चले जाएँगे और छोटा पौधा नीचे नीचे फैलेगा। मतलब छोटे पौधे की कैनोपी तीन फुट से चार फुट के दायरे में रहेगी और बड़े पौधे की जो कैनोपी है वो लगभग चार फुट से आठ नौ फीट के दायरे में रहेगी। तो आप पौधे के ऊपर नज़र मार के देख सकते हैं कितना नींबू वर्तमान में इस पौधे के ऊपर है, जो कि पौधा लगाया जा रहा है, अभी बाग लग ही रहा है, लगाई चल रही है बाग की। ये पौधा आप अगर चाहते हैं तो छः महीने की वेटिंग पे आपको मिलेगा। बुकिंग करानी होगी आपको छः महीने पहले, फिफ्टी परसेंट पेमेंट दे के।
अब मैं आपका परिचय कराऊँगा उन सज्जन से जिनका ये खेत है, जिन्होंने हमारी बातों पर यकीन किया, हमारे साथ जुड़े। आ, नमस्कार, आप किसान भाइयों का अपना परिचय दीजिए।
जी मैं प्रोफेशन से चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ प्रैक्टिसिंग और ये मेरी मातृभूमि है जिसको बदायूँ ज़िले में जन्मभूमि मेरी और मेरी कर्म भूमि अब दिल्ली है और मैंने ये डिसाइड किया कि मैं यहाँ पर राजीव जी का मैंने वीडियो देख के कि नींबू का अपने यहाँ बाग लगाऊँ।
जन्मभूमि है। जी। जी। अभी जैसे आप आए हैं, पौधे रखे हुए हैं, काफ़ी पौधे तो अभी नहीं लगे हैं, छोटे से खेत में लग पाए हैं। तो जो पौधे पे फूल और फल की स्थिति देख के क्या आपको लग रहा है कि जितना महँगा पौधा हमने दिया है, क्योंकि बाज़ार में सबसे महँगा पौधा हमारे पास है और सबसे महँगा पौधा ही आपने लगाया है। मैं खुल के बात कर रहा हूँ, यूट्यूब पे इस तरह की बात कोई नहीं करता है, सब बताते कुछ हैं, लेकिन जो वैरायटी के कैरेक्टर्स हमने बता के दिए थे, क्या उससे मैच कर रहे हैं?
हाँ अभी इस पर फूल और फल दोनों हैं और बाकी दो महीने तीन महीने में जैसे कहा है तो पता चलेगा कि क्या इसकी स्थिति रहती है।
जी। जी।
तब हम लोग हमें खुशी होगी और इसमें देखने को मिलेगा कि कुछ फल और दिखाई दें और ग्रोथ हो इनमें और हमारे पेड़ जो हैं सरवाइव करें बेसिकली।
जी। जी। नहीं, पहली चीज़ तो सर्वाइवल है, दूसरी फिर प्रोडक्शन है।
हाँ।
विद इन ईयर सभी पौधे प्रोडक्शन पे आ जाएँगे, वर्तमान में प्रोडक्शन पे हैं।
हम्म।
और मुझे उम्मीद है कि अगले साल हम प्रत्येक पौधे से 10 किलो बड़े आराम से ले लेंगे। ये लगभग अभी आपके 2000 प्लस पौधे लग रहे हैं, तो अगले साल 20,000 के जी प्लस, उससे अगले साल 40,000 के जी प्लस, उससे अगले साल 80,000 के जी के आसपास हम इससे बड़े आराम से निकाल लेंगे।
हम्म।
और मैं अमित जी के सहयोगी हैं, इनका नाम भी अमित जी हैं, जो इस बाग को लगाने में पूरा दिन रात मेहनत कर रहे हैं, दिल्ली से यहाँ आए हुए हैं पिछले दस दिनों से। अमित जी, आपका धन्यवाद।
Thank you sir.
आपको कैसा लग रहा है पौधों को देख के?
सर बहुत अच्छा लग रहा है मुझे।
कुछ नींबू तोड़ के निचोड़ के भी देखे, कैसा अनुभव रहा?
हाँ देखा था। बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा रस निकला और अच्छा है।
जी। आप जो दिल्ली में सबसे महँगा नींबू खरीदते हैं उससे मिलता जुलता था या कुछ उससे हल्का या भारी था?
नहीं अच्छा था, उससे अच्छा है।
चलो, thank you, thank you very much.
Welcome sir.
तो ये जगह है बदायूं में बिलसी रोड पे, गाँव शहजादपुर,
खेड़ा।
शहजाद नगर खेड़ा।
शहजाद नगर खेड़ा। तो यहाँ पे किसान भाइयों आप इस बाग को देख सकते हैं, अगर बदायूं या आसपास के ज़िले के आप हैं। हालाँकि हम अभी जो पौधे के ऊपर फूल और फल हैं उसको तुड़वा देंगे, अभी हम छः महीने नहीं लेंगे। अगले साल हमारी योजना है फल लेने की इन पौधों से। आप सिर्फ ये देख सकते हैं कि पौधे प्रोडक्शन पे हैं वर्तमान में, और चाहे तो हम फल ले भी सकते हैं। पचास पचास नींबू अभी भी एक पौधे पे हैं। और ये बारहमासी वैरायटी है, बारह महीने इस पर फल आता है, बारह महीने हमें फल देगी। वर्तमान में भी एक पौधा जो है हमें लगभग पाँच किलो के आसपास नींबू देने की क्षमता रखता है।
इस साल ये पाँच किलो नींबू दे सकता है, क्योंकि पौधे की जो हाइट है, पाँच फीट के आसपास भी हैं कुछ पौधे छः फुट के भी हैं। तो आप देखिए नींबू बना हुआ है सभी पौधों पे। तो अगर आप ये पौधे खरीदना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा नंबर है पिछहत्तर पैंतीस आठ, पिछहत्तर पैंतीस आठ। दूसरा नंबर है पिछहत्तर पैंतीस आठ, पिछहत्तर पैंतीस सात, सहारनपुर Hero Organic. तो सभी पौधे जो हैं, अभी बाग कल ही लगा है तो अभी क्योंकि लगने के बाद हफ्ता दस दिन लगता है पौधा थोड़ा सेट होने में, अभी सेटिंग नहीं हुई है पौधे की। तो उम्मीद ये है कि अगले छः महीने में हम दोबारा इस पौधों की वीडियो करेंगे तो आपको और भी अच्छा देखने को मिलेगा इसका ग्रोथ। आप ये देखिए पौधे के ऊपर कितना फूल है मित्रों, जैसे हार श्रृंगार का पौधा होता है बिल्कुल वैसा फूल और फल से भरा हुआ आपको नजर आएगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।